पंजाब में हुए चुनावों के बाद उम्मीदवारों की किस्मत EVM मशीनों में बंद हो चुकी है और उनकी किस्मत का फैसला 11 मार्च को आना है। तब तक के लिए EVM मशीनों को कड़ी सुरक्षा के बीच रखा गया। जिला फतेहगढ़ साहिब की बात करें तो डिप्टी कमिश्नर कमलजीत संघा ने बताया कि इन मशीनों की सुरक्षा के लिए चक्रव्यूह बनाया जा चुका है, जिसमें केंद्रीय सुरक्षा बल, पंजाब पुलिस के जवान, सीसीटीवी कैमरों के अलावा कई अन्य तरह की सुरक्षा के इंतजाम किए गए हैं। जिला फतेहगढ़ साहिब के तीन विधानसभा क्षेत्रों के उम्मीदवारों की किस्मत EVM मशीनों में बंद हो चुकी है। पर क्या ये EVM मशीनें सुरक्षित हैं? इसका जायजा लेने के लिए हमारी टीम फतेहगढ़ साहिब के माता गुजरी कॉलेज पहुंची, जहां इन EVM मशीनों को रखा गया है। वहां पहुंचते ही हमारी मुलाकात जिले के डिप्टी कमिश्नर कमलजीत संघा से हुई, जो यहां पर किए हुए सुरक्षा प्रबंधों का जायजा लेने पहुंचे थे। वहीं हमारी टीम से बातचीत करते हुए डिप्टी कमिश्नर कमलजीत संघा ने बताया कि इन मशीनों को सुरक्षा के लिए एक सुरक्षा चक्रव्यूह बनाया जा चुका है। इस चक्रव्यूह के तीन घेरे बनाए गए हैं। पहला घेरा जहां पर EVM मशीनों को बंद कर सील किया गया है, वहां पर केंद्रीय सुरक्षा बल तैनात किए गए हैं। इसके अलावा दूसरा और तीसरे घेरे में पंजाब पुलिस के जवान तैनात किए गए हैं। वहीं अंदर रूम की बात करें तो वहां की सुरक्षा 40 के करीब सीसीटीवी कैमरों की नजर से की जा रही है। कुल मिलाकर सभी इंतजाम पूरे हैं। पुलिस बल कैमरों के अलावा कई अन्य तरह के सुरक्षा इंतजाम भी किए गए हैं।
कल रात जिला फतेहगढ़ साहब की जो तीन कंस्टिट्यूएंसीज हैं 54, 55 और 56, उन तीनों में जब पोलिंग ख़त्म हुई तो सारे जो उनका जो मटेरियल है वो माता गुजरी कॉलेज में लाया गया। तीनों कंस्टिट्यूएंसीज के जो स्ट्रॉन्ग रूम हैं वो माता गुजरी कॉलेज में बनाए गए हैं और उनको जो पोल ऑफिशियल्स के साथ साथ जो ऑब्जर्वर साहब की उनकी मौजूदगी में और जो कैंडिडेट्स हैं उनके जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनकी हाज़िरी में उसको सील कर दिया गया है। जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जो हदायतें हैं, गाइडलाइंस हैं, उसके मद्देनज़र उसको प्रॉपरली सील करके उसके ऊपर सिक्योरिटी लगा दी गई है, कैमरे फिट कर दिए गए हैं और सीएपीएफ को वहाँ पे डिप्लॉय किया गया है ईसीआई के इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक।
उधर सुरक्षा अधिकारी ने बताया कि तीनों विधानसभा हलकों की वोटिंग मशीनों को यहां रखा गया, जिसकी सुरक्षा के लिए सुरक्षा प्रबंध किए गए हैं। तीन घेरों में पुलिस बल तैनात किए गए हैं। इसके अलावा 40 के करीब सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं, जिनका कंट्रोल रूम बनाया गया है, जहां से चप्पे चप्पे पर नजर रखी जा रही है।
यहाँ पर तीन विधानसभा हलकों की जो वोटिंग मशीन्स जो हैं वो यहाँ पर हैं अभी, और इस बिल्डिंग में जो सामने आप देख रहे हो इसी के अंदर हैं। अंदर में जो है सीआईएसएफ की सिक्योरिटी हमने लगा रखी है और उसके बाद जो है हमारी जो नेक्स्ट जो हमारी आर्मड फोर्स आती है वो उनकी सुरक्षा घेरा है और उसके बाद जो हमारी डिस्ट्रिक्ट पुलिस है उसका जो तीसरा है आउटर जो है हमने वो लगा रखा है।
फतेहगढ़ साहिब से गुरप्रीत सिंह की रिपोर्ट, SANJH TV के लिए।